दोस्तों आदिवासी भारत के सफर के सिलसिले में आज कल हम गुजरात के आदिवासी इलाकों में घूम रहे हैं अभी तक हम डांग में थे और आज कल हम नर्मदा वैली में हैं नर्मदा वैली में भील आदिवासी बड़ी तादाद में रहते हैं मुख्यत यह इलाका आदिवासी इलाका है सम्विधान की अनुसूची पांच जो है वो दस राज्यों में लागू है और उनमें से गुजरात एक है नर्मदा वैली और दूसरे आधिवासी इलाकों में रहने वाले आधिवासी अनुसूची पांच में दिये गए अधिकारों को पेशा कानून में दिये गए अधिकारों को असर्ट करने के लिए यहां पर पत्थल गड़ी आंदोलन शुरू करने की बात कर रहे हैं और इस बात की शुरुवात मात्र से सरकार बेचैन हैं आज के एपिसोड में इसी पूरे मामले को समझने की कोशिश करेंगे गुजरात के भरूच जिले की जगडिया तहसील में एक गाउं के सरपंच ने तहसिलदार को ग्राम सभा के सामने पेश होने का नोटिस दिया है के भीतर जवाब देने का समय भी दिया गया है यह खबर किसी को भी चौंका सकती है क्योंकि देश के ग्रामिन इलाकों में तहसिलदार एक बेहद प्रभावशाली अधिकारी होता है इस तरह के अधिकारियों के सामने पंच और सरपंच आम तोर पर नतमस्तक रहते हैं बना भी जपिती तीडियों हमारे यहां आके हमको बोलता है कि यह बॉल्ट किसके पूछ के लगाया है हमने बताया बनाया है उसकी सरवसमति से हमारा गाउँ में हमने ने बौल लगा है तो वह हम को नौटिस दिया है रुडिक गाम सबा में ऐसा आता है हमको जितनी मालूम है उत्ता में कहता हूं कि हमारा गाउँ में जो कोई भी टीडियों बाहर का जो मेरे मानसी की इतना आप हम हमको करते हो इसको एक पंदरा दिन की नॉटिस का जवब देने को कहा था लेकिन टीडियों नहीं दिया गुजरात की जगडिया और डेडिया पाड़ा तहसील के आदिवासी इलाकों में जगह जगह पर कुछ खास तरह के बोर्ड नजर आते हैं इन पर गुजराती में विस्तार से समिधान की अनुसुची पांच के प्रावधानों क को समझाया गया है साथ ही ये बोर्ड यह घोशना भी करते हैं कि इस इलाके में आदिवासी ग्राम विवस्था लागू है हमारा ओनलीफोर ये बोर्ड लगाने का मकसद यही है कि हम हमारे गाउं के जो लोग है जोग को जागरूत करें और बंदरण में जो अनुसुची पांच है उसमें जो बसो चुम्माले से वनुचित में जो लगता है कि हमारा राज, हमारा गाम, हमारी जमीन वो जो बंदारन में लिखा है और बंदारन में लिखा है उसकी जागरूती के लिए हमने बौर लगा है गुजरात के सूरत, भरूच, वलसाड, पंचमहल, सदोद्रा और डांग जिले के जादतर हिस्से समिधान की अनुसूची पांच के दाएरे में आते हैं इसका मतलब ये है कि इन जिलों की आबादी मुक्षत है आदिवाशियों की है समिधान की अनुसूची पांच के अनुसार इन इलाकों में राज्य का सामान्य प्रशासन लागू नहीं होता है इन इलाकों में आदिवाशियों को अपनी सामाजिक मानेताओं और पारंपरिक प्रशासनिक ववस्थाओं के अनुसार फैसले करने का अधिकार है गुजरास सरकान ने भी पैसा एक थोड़ा गणा अमल करके बंदारण में जो अनुसुती पांच है उसको जागरूती के लिए गुजरास सरकान ने भी भंडोर एकट्टा किया था आदिवासी शासन प्रणाली को लागू करने के लिए 1996 में पैसा कानून भी लाया गया था आदिवासी स्वाशासन का मतलब है एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें आदिवासियों के रीती रिवाजों, परमपराओं और जीवन शैली को कायम रखते हुए सत्ता और विकास के अधिकार उनके हाथ में रहें इसी साल जुलाई महिने में गुजरात पुलिस ने बवीता कच्छत, सामो ओडिया, और बिर्सा उडिया नाम के तीन आदिवासियों को खरबतार कर लिया इन तीनों पर गुजरात पुलिस ने नकसली गतविधियां भढ़काने का आरोप लगाते हुए देश द्रोह का मुकदमा दाहर किया है ये तीन आदिवासी कारेकरता जहारखंड में पतल गड़ी आंदोलन से जुड़े भी बताए गए हैं गुजरात के आदिवासी इलाकों में ये कारेकरता समिधान की अनुसूची पांच और पैसा कानून के बारे में सभाएं कर रहे थे गुजरात सरकार की इस पुलिसिया कारवाई के बावजूद भरूच की कम से कम दो तहसीलों में समिधान की अनुसूची पाँच और पैसा कानून में दिये अधिकारों को हसिल करने का संकल मजबूत होता नज़रा रहा है किर्यों राज किया यहां की जो सरकार है सरकार के अंडर में आके हम को परेशान किया है तो यह परेशान करते हैं अगले थोड़े दीन में हम उस अडिडियों के बीत में हम ऐट्रोसिटि एक भी दाखल करने वाले है गुजरात सरकार और कई और राजय सरकारें जहांके आदिवासी इलाकों में समिधान की अनुसूची पांच लागो होनी चाहिए इस अनुसूची के प्राभभानों की जानकारी देने के लिए विशेश अभ्यान चलाती है लेकिन जब आदिवासी इन अधिकारों का इस्तिमाल करना तो दूर जानने समझने की भी कोशिश करते हैं तो ये सरकारें बेचेंग हो जाती है समीधान के अनुसूची पांच और छे में जो प्रावधान किये गए हैं उनके अनुसार आदिवासीों को अपने कस्टमरी लॉज के तहत अपना समाच चलाने का अधिकार है पैसा कानून ग्राम सभाओं को बहुत सारे अधिकार देता है इसके अलावा फोरेस्ट राइट एक्ट है जो जंगलों पर आदिवासीों के अधिकार को मानता है लेकिन अफसूस की बात ये है कि जब आदिवासी अपने इस अधिकार को मांगते हैं या उसके लिए कोई आंदुलन करते हैं तो उनको नकसल या देश-ध्रोही बता दिया जाता है जिस सरकार को इन अधिकारों को जमीन पर लागू करना है वही सरकार आदिवासियों को गिरफतार करने लगती है उन पर जुल्म करने लगती है खेर यहाँ पर इस एपिसोड को खत्म करते हैं लेकिन आदिवासि भारत में हमारा सफर चलता रहेगा हम अलग-अलग राज्यों में जाएंगे अलग-अलग जिलों में जाएंगे आदिवासियों से मिलेंगे उनकी संस्कृति से आपको रूबर कराएंगे और उनके जो कानूनी और समयधानिक हक हैं उसकी बात करते रहेंगे आपसे गोजारिश है कि इस ग्राउंड रिपोर्टिंग को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल का आइकन प्रेस कर दें जिससे के आपको हर नहे एपिसोड का नोटिफिकेशन मिलता रहे और हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें लाइक करें इस्टाग्राइम पर भी हम हैं और उसके अलावा हम ट्वीटर पर भी मौझूद हैं बहुत बहुत शुक्रिया